Hey kids, today we are going to learn the new concept and the new thing that is what comes after. What comes after क्या होते हैं? पहले माम आपको इसे हिंदी में explain करेंगी. बच्चे आप सबको counting सिखाई गई है ना? हमने counting तिल 800 अब तक कर लिए है. तब क्या करना है? हम counting के से लिखते हैं? लाइक मैं सबसे छोटे से example देती हूँ. जब हम counting लिखते हैं, 1, 2. हम 2 कहां लिखते हैं? 1 के नीचे. ऐसे लिखते हैं? What comes after का मतलब भी यह होता है कि 1 के बाद क्या आता है? 2. 2. after बतलब होता है बाद में. कि इसके बाद में क्या आता है? ठीक है? तो 1 की बाद क्या आता है? 2. बट जब हम counting लिखते हैं, हम ऐसे लिखते हैं. 1 के नीचे लिखते हैं 2. बट जब हम what comes after करते हैं तो क्या करते हैं? यह आपका one है आगे हम ऐसे लिखके छोड़ देते हैं तो this means confusion नहीं होना है इसमें हम one के नीचे two लिखते हैं इसमें हमें one के बार में two लिखना है बस लिखनी हैं यह हमें normal counting ही है हमें इस तरीके से लिखना है अब समझा है? बस आपको उसके नीचे नहीं लिखना बस उसके बार में लिखना है सिर्फ यही difference है और what comes after का meaning ही क्या होता है? कि इसके बार में क्या होता है? ठीक है? So let us start पहले हम छोटी digits से start करते हैं सब से small digit मतलब हम पहले single digit, फिर double digit, फिर double में ही होड़ी highest digits पर जाएंगे और फिर three digits का करेंगे. ठीक है? स्टाट करते है बच्छे. लाइक हम single digit के example एक और nine. Nine के बाद क्या आता है बच्छे? आपने counting करी है ना. 9 के बाद क्या आता है मैं हम पूरी counting नहीं बोलेंगी क्योंकि आपको counting आरड़ी आती है आपने pre nursery में ही सीखी दिया और अब तम UKG में है न Euro senior में हम बड़े हो गए तो 9 के बाद क्या आता है हम सबको बड़े 9 के बाद आता है 1, 0, 10 I understood कि हमने करा single digit का example अब हम करेंगे double digit का बड़ छोटा तो example है 1, 7, 17 अब 1, 7, 17 के बाद क्या आता है सबको बता है न 1, 8, 18 आनस्तर अब हमने single digit का example समझा 9 के बाद क्या आता है 10 double digit में छोटा 17 के बाद क्या आता है 18 अब हमें ये तो पता लग गया न कि हमें कैसे करना है अब हम biggest digits करेंगे like 72 के बाद क्या आता है बच्चे 73 आती है न बच्चे सबको counting 72, 72 के बाद क्या आता है 73, 73 ठीक है 9 5 95 के बाद क्या आता है 9 6 96 अब आपको double digits भी clear हो गई अब हमने triple digits में भी counting कर लिए like 100 के बाद भी हम counting कर चुके कहा तक 800 तक तक नबर तक नबर ने already what comes after कर सकते है ठीक है start करते है like 213 213 के बाद क्या आता है 2 as it is आता है और 1 3 13 के बाद क्या आता है 1 4 14 ठीक है तर 213 के बाद क्या आया 214 ठीक है what comes after का बच्चे meaning क्या होता है कि इसके बाद में क्या आता है 9 के बाद आता है 10 17 के बाद आता है 18 72 के बाद आता है 73 95 के बाद आता है 90 से 213 के बाद 214 अब हम 2 examples और करेंगे बाकिया आप सब homework में करेंगे ठीक है like 445 अभी अपने mid digit लिए है 445 के बाद क्या आता है 4 as it is आता है और 45 45 के बाद क्या आता है बच्चे 4 6 46 तो 445 के बाद क्या आया 446 understood 1 last digit हमारी 719 719 के बाद क्या आता है 7 as it is 1919 के बाद 2020 तो 720 understood बच्चे what comes after का meaning क्या होता है after means बाद में ठीक है counting में हम 1 के नीचे 2 लिखते है what comes after में 1 के बाद 2 लिखते है ठीक है बस यह एक छोटा से difference था और what comes after किसे होता है जब आपको counting आती होगी तो आप what comes after भी easily कर लोगे ठीक है hope you all have understood thank you झाल